नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ खुशबू। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले headlines. Raj Kundra pornography case में शिल्पा के समर्थन में आया Bollywood actress Richa Chadha ने किया शिल्पा का बचाव। बीजेपी सांसद Babul Supriyo ने राजनीति को कहा अलविदा, बोले समाज सेवा के लिए राजनीति में आया था। जम्मू Kashmir में सुरक्षा बलों को मिली बड़ी कामयाबी, Pulwama हमले में शामिल Jaish का आतंकी अबू सैफुल्लाह ढेर। जावेद अख्तर शबाना आजमी से ममता की मुलाकात पर भड़की कंगना, tadka से कर दी ममता की तुलना। और Tokyo Olympics में PV Sindhu को सेमीफाइनल में मिली हार, ब्रॉन्ज मेडल की आस अब भी बरकरार। सबसे पहले बात Raj Kundra पोर्नोग्राफी केस की। अब इस केस में जिस तरीके से एक्ट्रेस Shilpa Shetty की निंदा हो रही है, ऐसे में Bollywood actress Richa Chadha शिल्पा के समर्थन में आई है। ऋचा ने उन सब की आलोचना की है जो अपने जीवन में पुरुषों की गलतियों के लिए महिलाओं को दोष देते हैं। ऋचा हंसल मेहता के एक ट्वीट का जवाब दे रही थी जिसमें कहा गया था कि जब तक कानून अपना काम कर रहा है तब तक शिल्पा को गरिमा और गोपनीयता दी जानी चाहिए। डॉक्टर साहब, बॉलीवुड के अचानक शिल्पा के समर्थन में कूदने का क्या मतलब है?
देखिए, इस बॉलीवुड के हमांग में सब के सब नंगे हैं।
जी।
ये सारे लोग जिस तरीके से डिफेंड करने के लिए सामने आ रहे हैं, उनको जरा इस बात का शर्म भी नहीं है कि आप किस चीज को डिफेंड कर रहे हो। दिन के उजाले की तरह यह साफ हो चुका है कि Raj Kundra बॉलीवुड के नाम पे वो किस तरीके से अश्लीलता को परोस रहा था, देश के युवाओं को बिल्कुल गर्त में डाल रहा था, भविष्य को अंधकार में बना रहा था। और उसके बाद इन लोगों को इतना गट्स है कि आप उस चीज को डिफेंड करने के लिए आ जाएं।
जी।
ये कौन है ये मेहता? ये कह रहा है कि भाई उनको गोपनीयता और निजता चाहिए। भाई ये तमाम लड़कियां जो सामने आकर के कह रही हैं कि उनके साथ एक्सप्लॉयटेशन हुआ, उनके साथ जो है जोर जबरदस्ती की गई, उनको ब्लैकमेलिंग किया गया, इतने सारे सट्टेबाजों के साथ उनके रिश्ते निकल रहे हैं, Shilpa Shetty के bank account, joint bank accounts निकल रहे हैं, जिससे सीधे सीधे पैसा जो है वो पोर्नोग्राफी का आ रहा था।
जी।
और ये Richa Chadha और ये पता नहीं ये कैसे किस तरह के लोग हैं, अपने घर में ये किस तरह से अपने बच्चों के सामने अपने आप को प्रस्तुत कर पाते होंगे, ये कह पाते होंगे कि हम जो है एक पोर्नोग्राफी किंग को आज हम डिफेंड कर रहे हैं। This is वो मुझे याद है कि इस, इसी तरीके से सुशांत के केस में भी इन सब लोगों ने एक विलन का रोल अदा किया था। देश अलग रास्ते पे चल रहा है, देश की सोच अलग है और ये सड़ांध जो बॉलीवुड के नाम से मुंबई में विराजमान है, इसकी सोच बिल्कुल अलग है।
जी, तो ये तो वही वाली बात हो गई जिस तरीके से सचिन वाजे के मामले में उद्धव ठाकरे डर रहे थे, उसी तरीके से शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा के मामले में ये सारा बॉलीवुड डर रहा है ताकि जांच की आंच इन तक ना आ जाए। अब बात करते हैं दूसरी खबर की। पूर्व केंद्रीय मंत्री और बंगाल में बीजेपी के बड़े नेता Babul Supriyo ने राजनीति को अलविदा कह दिया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट लिखकर कहा कि वो राजनीति में सिर्फ समाज सेवा के लिए आए थे, अब उन्होंने अपनी राह बदलने का फैसला लिया है। उन्होंने कहा कि लोगों की सेवा करने के लिए राजनीति में रहने की जरूरत नहीं है, वो राजनीति से अलग होकर भी अपने उस उद्देश्य को पूरा कर सकते हैं। उनकी तरफ से इस बात पर भी जोर दिया गया है कि वो हमेशा से बीजेपी का ही हिस्सा रहे हैं और रहेंगे। वो कहते हैं कि उनके इस फैसले को वो समझ जाएंगे। पिछले कुछ दिनों से Babul Supriyo की चुप्पी और बीजेपी में उनकी कम होती भूमिका पर कई तरह के सवाल उठाए जा रहे थे। अटकलें थी कि बाबुल कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। डॉक्टर साहब, ये वाकई Babul Supriyo का गुड बाय है या फिर एक नया पॉलिटिकल ड्रामा?
देखिए, सारे लोग कह रहे हैं कि भाई राजनीति से संन्यास ले लिया।
जी।
जब वर्ड इस्तेमाल होता है संन्यास, इसकी एक सैंक्टिटी है और संन्यास एक MP किस तरह से ले सकता है? पार्टी से इस्तीफा देने से संन्यास तो होगा नहीं। ये इस्तीफा अगर इन्होंने लोकसभा के स्पीकर को दी होती कि हम अब सांसद नहीं रहेंगे, तब इस इस्तीफे की कोई वैल्यू होती। ऐसा तो उन्होंने किया नहीं। वो तो एक फेसबुक पोस्ट लिख रहे हैं, किस मनोस्थिति में होंगे पता नहीं, उन्होंने लिख डाला, लेकिन ये इस्तीफा नामा तो नहीं है।
जी।
इस तरीके से कोई आदमी इस्तीफा नहीं लेता है। अगर आपको इस्तीफा लेना भी है तो आप भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद हैं, प्रधानमंत्री मोदी के आप चहेते लीडर रह चुके हैं, आपको मंत्री बनाया गया था, तो कम से कम ये इस्तीफा, ये फेसबुक पोस्ट प्रधानमंत्री मोदी के नाम लिखा होता, अमित शाह जी के नाम लिखा होता। ये फैसला लेने से पहले आप उनसे जाकर के मिलते, बातचीत करते और ये कहते कि मेरा मन अब भर गया है, मैं तो समाज सेवा के लिए आया था, वो मैं कर नहीं पा रहा, इसलिए मैं राजनीति छोड़ रहा हूं, इससे मैं संन्यास लेना चाहता हूं। तो ऐसा हुआ नहीं। ऐसा क्यों नहीं हुआ? कुछ जानकारियां आपने अपने इंट्रो में ऑलरेडी दे दिया है कि वहां बंगाल के अंदर इनकी कद जो है वो कम होती जा रही है। वो इसलिए भी होती जा रही है कि जैसे ही बंगाल में चुनाव के बाद हिंसा भड़की, तृणमूल के गुंडे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को पकड़ के पीटने लगे, उनकी महिलाओं के साथ बलात्कार करने लग गए, तो कई सारे लोगों ने इनसे मदद की गुहार लगाई।
तो इन्होंने जो फ़ोन पे बातचीत की वो फ़ोन रिकॉर्ड जो है वो वायरल हो गया, जिसमें वो कह रहे हैं कि मैं घर से बाहर निकल नहीं सकता, कार्यकर्ताओं को भी मदद नहीं कर सकता, समर्थकों को मदद नहीं कर सकता, मैं अगर बाहर गया तो ये लोग मेरी कार को तोड़ देंगे। अब पब्लिक लाइफ में इस तरह के लीडर की जरूरत नहीं होती है। दूसरी बात ये कि बंगाल में अब नए नए चेहरे आ गए हैं। शुभेंदु अधिकारी को बाकायदा भारतीय जनता पार्टी Mamata Banerjee के सामने प्रोजेक्ट कर रही है, बीजेपी के लीडर के तौर पे लीडर ऑफ अपोजिशन बनाया गया है। तो कई सारे लोग बीजेपी के बंगाल के अंदर वो रुष्ट चल रहे हैं और उसी गेम का ये मुझे एक हिस्सा नजर आ रहा है कि जिसमें Babul Supriyo वो बार्गेनिंग करना चाह रहे हैं।
जी, तो Babul Supriyo को समाज सेवा अगर वक्त रहते याद आती तो अच्छा था। अब जिस तरीके से राजनीति में उनका कद कम हो रहा है और अब वो समाज सेवा का गाना गा रहे हैं, ये तो कुछ बात सही नहीं लगती। अब रुक करते हैं तीसरी खबर का। पुलवामा में हुए आतंकी हमले में शामिल जैश ए मोहम्मद के प्रतिबंधित आतंकी अबू सैफुल्लाह को सुरक्षा बलों ने जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में मार गिराया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अबू सैफुल्लाह, जिसे अदनान, इस्माइल और लंबू के नाम से भी जाना जाता है, वो साल 2017 से घाटी में एक्टिव था। अबू पुलवामा में त्राल के हंगल मर्ग में एक अन्य आतंकवादी के साथ मारा गया है। वो 14 फरवरी 2019 के पुलवामा हमले सहित अन्य आतंकी हमलों की एक श्रृंखला में शामिल था। अबू वाहन से चलने वाले आईईडी का विशेषज्ञ था, जिसका अफगानिस्तान में नियमित रूप से इस्तेमाल किया जाता है और 2019 के पुलवामा हमले में भी इसका उपयोग हुआ था। अधिकारियों ने कहा कि वो तालिबान से भी जुड़ा था। डॉक्टर साहब, कितनी बड़ी उपलब्धि है ये सुरक्षा बलों के लिए?
सुरक्षा बलों के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि आज पुलवामा हमले से जुड़े हुए तमाम लोग जिनके जिनके जानकारी सुरक्षा एजेंसियों के पास थी कि जो लोग पुलवामा अटैक में शामिल थे, उसका ये कमांडर, उसका वो ट्रेनर, इसका वो रिक्रूटर, उसका ये प्लानर, ये सारा ये जो आदमी था वो पुलवामा अटैक का मास्टरमाइंड के रूप में सिक्योरिटी एजेंसी इसको चिन्हित कर रखी थी। और ये आखिरी व्यक्ति है उस पूरे चेन में जिसको आज मार गिराया गया। तो आप ये कह सकते हैं कि पुलवामा से जुड़े हुए तमाम आतंकियों का आज सफाया हो गया और ये कह सकते हैं कि ये उपलब्धि इतनी बड़ी है कि हमने एक बहुत बड़े हादसे का बदला आज कायदे से ले लिया। लेकिन ये जो सैफुल्लाह है ये एक हार्डकोर आईएसआई ट्रेंड मिलिटेंट था। ये न सिर्फ घाटी के अंदर लोगों को रिक्रूट करता था, ट्रेनिंग करता था, बल्कि ये इतना बड़ा एक्सपर्ट था कि आईडी वगैरह को किस तरीके से इस्तेमाल करना है, किस तरह से उसको आगे लेकर के जाना है। साथ ही साथ वो Kashmir के बाहर में जो आतंकी, जो स्लीपर सेल्स किस तरह से ऑपरेट होते हैं, उनके साथ भी इसके तार जुड़े हुए थे। और ये बात आपने बताया और ये बात सही भी है कि ये तालिबान हो या फिर लश्कर तैयबा हो, ये तमाम ही जो पाकिस्तान की आईएसआई के द्वारा जितने भी जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ऑपरेट होते हैं उन सब के साथ इसके रिश्ते थे। तो एक बहुत बड़ी कामयाबी, बहुत बड़ी उपलब्धि और ये बहुत ही टाइमली है क्योंकि इस तरह के इनपुट्स मिल रहे हैं कि 5 अगस्त और 15 अगस्त के बीच आतंकवादी हिंदुस्तान के कई शहरों को निशाना बना सकते हैं।
जी, तो जैसा कि यहाँ पर डॉक्टर साहब ने कहा कि जैसे कि आने वाले दिनों के लिए जम्मू कश्मीर में हाई अलर्ट जारी किया गया है, तो उसके तहत ये बहुत बड़ी उपलब्धि है सुरक्षा बलों के लिए। अब बात चौथी बड़ी खबर की, Bollywood actress Kangana Ranaut social media पर अक्सर अपने बयानों से बखेड़ा खड़ा करती रहती हैं। इस बार वो गीतकार जावेद अख्तर और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee की मुलाकात पर भड़क गई। इतना ही नहीं, कंगना ने ममता की तुलना ताड़का से कर डाली। जी हाँ, कंगना रनौत ने लिखा, कल शबाना आजमी और जावेद अख्तर ने बंगाल की मुख्यमंत्री, जिसे सब ताड़का के नाम से जानते हैं, उनके साथ में एक मीटिंग की। सब भांड मिलकर ताड़का को देवी बना देंगे। दिन को रात और रात को दिन दिखाने का ये कार्यक्रम शुरू हो चुका है, लेकिन ये मत भूलना कि मैं सब देशद्रोहियों को नंगा करूंगी। डॉक्टर साहब, कंगना को अब ये क्या हो गया है?
देखिए, कंगना एक हिंदूवादी राष्ट्रवादी एक्ट्रेस है और अपने विचारों को दुनिया के सामने लाने में वो कोई लाग लपेट नहीं रखती।
जी।
जो दिल कहता है, जो दिमाग कहता है, वो बाकायदा वो कह देती है। उसके लिए वो नुकसान भी सहने को तैयार रहती है।
जी।
पिछली बार जब पालघर में साधुओं की लिंचिंग हुई थी तो उन्होंने आवाज़ उठाई थी। जिस हिसाब से अर्नब गोस्वामी के खिलाफ कार्रवाई हुई तो इन्होंने आवाज़ उठाई थी। जिस हिसाब से सुशांत के साथ हुआ तो इन्होंने आवाज़ उठाई थी। तो ये तमाम, ये जो बॉलीवुड के अंदर जो गंदगी है, ये जो नेटवर्क है, ये जो एक कबाल काम करता है बॉलीवुड के अंदर में, वो गैंग जो underworld, drug mafia, prostitution racket, हवाला ऑपरेटर, इन सब के साथ मिलके ये जो बॉलीवुड में जो धंधा चलता है उसके खिलाफ वो आवाज़ उठाती रही है।
जी।
और ये मसला तो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था, वो इसलिए कि जावेद अख्तर जो अपने आप को बॉलीवुड का एक अनडिक्लेयर्ड लीडर समझते हैं, बॉलीवुड का अपना माउथपीस समझते हैं कि जैसा वो कहें बॉलीवुड का वो जो है रिप्रेजेंटेटिव बन गए हैं, तो उनके साथ तो केस मुकदमा चल रहा है, कोर्ट से डांट फटकार भी पड़ रही है, जावेद अख्तर को वो पासपोर्ट वगैरह सीज करवाने की बात कर रहे हैं, तो एक लीगल बैटल तो उनके साथ चल ही रहा था। दूसरी चीज, बंगाल के अंदर जिस हिसाब से हिंदुओं के खिलाफ अत्याचार हुआ है उस पर कंगना क्या, हर आम हिंदू के मन में यह सवाल उठ रहा है कि Mamata Banerjee कि जिनके ऊपर, जिनकी सरकार के ऊपर हजारों हिंदू महिलाओं के बलात्कार का आरोप है, लाखों घरों को उजाड़ने का आरोप है, कई लोग तो बंगाल छोड़ के भाग गए, 50 के आसपास लोगों की मौत का आरोप है, तो उन्होंने तो सवाल सही किया है कि ऐसी मुख्यमंत्री जिनके ऊपर ये सारे आरोप हैं, वो दिल्ली आकर के उनको देवी बनाया जा रहा है। 2024 में उसको प्रधानमंत्री कैसे बनाया जाए, इसकी प्लानिंग चल रही है, और कोई मीडिया हाउस, कोई नेता उसे ये सवाल तक नहीं पूछ सकता कि बंगाल के अंदर में जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, ये जो वहां के जो मुस्लिम भीड़ जिस तरीके से वहां पे अत्याचार कर रही है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? तो कंगना ने जो कहा है वो सौ फीसदी सही कहा है। और कंगना ही क्या, पूरे देश को, वैसे लोगों को जिन्हें अपने इस देश के ऊपर गर्व है, अपनी संस्कृति के ऊपर गर्व है, अपने नेशनलिज्म के ऊपर गर्व है, उनको इस तरह के सवाल उठाने चाहिए।
जी, तो दाद देनी होगी कंगना की हिम्मत को। जाहिर तौर पर कंगना बंगाल में रह रहे उन बंगालियों से कहीं आगे है जो बंगाल के अंदर तृणमूल के डंडे के दम पर वोट देते हैं। आखिरी खबर Tokyo Olympics से जुड़ी है। भारतीय शटलर PV Sindhu को सेमीफाइनल्स में हार का सामना करना पड़ा। हालांकि उनसे मेडल की आस अब भी कायम है। वर्ल्ड की नंबर एक शटलर ताई जू यिंग ने उन्हें 21-18, 21-12 से सीधे सेट्स में हार का मुंह देखना पड़ा। रियो ओलंपिक की रजत पदक विजेता सिंधु भारत की सबसे बड़ी पदक उम्मीद थी और जिस तरह उन्होंने अब तक प्रदर्शन किया था उससे लग रहा था कि वो इस बार स्वर्ण पदक ला सकती हैं, लेकिन इस हार के साथ उनका ये सपना टूट गया। सिंधु भले ही स्वर्ण पदक की रेस से बाहर हो गई हैं, लेकिन उनके पास अभी भी कांस्य हासिल करने का मौका है। तीसरे चौथे स्थान के लिए चीनी शटलर से रविवार को मुकाबला होगा। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे?
देखिए, ओलंपिक के अंदर आज के दिन बहुत सारी बुरी खबरें आई हैं। जो हमारी बॉक्सर थी पूजा, वो उसका भी वो भी अपना क्वार्टर फाइनल में वो मैच हार गई, PV Sindhu भी हार गई। लेकिन एक बात समझने की ये है कि कई सारे लोग आस लगा के बैठे हुए थे, अच्छी बात है, लेकिन उस स्टेज पे जाकर के परफॉर्म करना एक बहुत बड़े गट्स की ज़रूरत होती है। और खेल तो खेल होता है। आज कभी आपका दिन अच्छा हो सकता है, कभी आपका दिन खराब हो सकता है, लेकिन जिस हिसाब से ये मैच हुआ, जिस हिसाब से ये सारी चीज़ें हो रही थी, जिस तरह का मैच देखने को मिला, ये बहुत ही टफ माने मैच था। वरीयता में भी वो सीनियर प्लेयर थी और उसमें ज़्यादातर 18 में से 13 बार PV Sindhu वो मैच जीती है, लेकिन आज उनका दिन नहीं था। हालांकि करोड़ों जो हिंदुस्तानी हैं उनका दिल तो बैठा है, लेकिन खेल तो खेल होता है। कभी हम जीते, कभी कोई और जीते, कभी हम हारे, लेकिन अभी भी पदक की उम्मीद बनी हुई है। आशा यही करना चाहिए कि वो कम से कम हिंदुस्तान के लिए एक ब्रॉन्ज मेडल लेकर के ज़रूर वापस लौटे।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।